दोस्तों एनबीएफसी एप्लीकेशन से लोन लेना कितना खतरनाक है। आप लोगों को लिमिट शो होती है तो आप लोग तुरंत आप लोग अप्लाई कर देते हैं, उसके बाद आपके अकाउंट में पैसा आ जाता है। आप लोग आगे पीछे नहीं सोचते हैं कि भाई नहीं रिपेमेंट करेंगे तो क्या होगा, कि क्या अभी पैसा आ रही है, सोचते हैं कि भाई अभी तो पैसा है, चाहे अभी पैसा आ रही है बाद में हम रिपेमेंट कर देंगे भाई, चाहे धीरे धीरे रिपेमेंट कर देंगे। अब उसमें क्या होती है कि इनका जॉब चली जाती है और कि इनका क्या होती है कुछ ना कुछ घट जाता है, उसी उसी कारण लोग रिपेमेंट नहीं कर पाते हैं। आज एक ऐसा केस आपको सुनाने यहाँ पर सुनाने वाला हूं जो इंस्टाग्राम पर मतलब कि यहाँ पर आया मैसेज, आप लोग सुनिएगा तो आप लोग को भी मतलब लगेगा कि भाई मतलब कि ऐसे कैसे हो गया और ऐसा कैसे हो सकता है, आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा होगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैसेज यहाँ पर आया कि भाई लोन वालों ने मुझे इतना परेशान किया, मैंने अपने मम्मी का Earrings बेच दिए। जो मम्मी का Earrings था वो इन्होंने मतलब कि बेच दिया। वो इसलिए बेचा ताकि लोन का रिपेमेंट करने के लिए। और मतलब कि यहाँ पर मतलब लिखा हुआ आ रहा है कि मतलब कि वो Earrings मतलब कि मम्मी मेरे घर मतलब कि ढूंढ रही है, Earrings मतलब कि मेरे मम्मी घर में मतलब कि ढूंढ रही है, कल से मतलब कि ढूंढ रही है और घर में नहीं मिला तो हमको मतलब कि घर से मतलब कि निकाल देगी। मैं एक स्टूडेंट हूँ और घर में ही यहाँ पर रहती हूँ, अब क्या करें, प्लीज हेल्प कीजिए, मैं आपको रिटर्न कर दूंगी बड़े बड़े यूट्यूबर से। चलिए तो बात की बात है। तो कहने का मतलब यही है कि मतलब कि इन्होंने Mpockket से लोन लिया था। पहले भी यहाँ पर मतलब कि मैसेज आया था कि हमने Mpockket से लोन लिया है, नहीं रिपेमेंट करेंगे तो क्या होगा क्या नहीं होगा। तो इन्होंने Mpockket एप्लीकेशन से लोन लिया। कितना का लोन लिया आपको बता देना चाहता हूँ, एक सेकेंड। तो यहाँ पर देख लेते हैं भाई, हाँ Mpockket से लोन लिया है, ये यहाँ पर नहीं मतलब कि मेंशन किया गया है। तो देखिए Mpockket से मतलब कि इन्होंने लोन लिया, जितना का भी लोन लिया होगा भाई, लिमिट शो किया बस मतलब कि अप्लाई मतलब कि हो गया होगा। तो नहीं रिपेमेंट होने के कारण काफी ज्यादा मतलब कि कॉल मैसेज कर रहा होगा, कॉन्टेक्ट लिस्ट पर भी कॉल किया होगा, धमकी दे रहा होगा भाई ये हो जाएगा वो हो जाएगा। हम तमाम वीडियो बना देते हैं, पांच मिनट के वीडियो बनाते हैं, आधा घंटा का वीडियो बनाते हैं। यदि पूरा कंप्लीट आप लोग वीडियो देख लेते तो ये सब नतीजा जो हो रहा है आपके साथ, ये सब नतीजा ना होता। घर का सामान बेच दिए, टीवी कल बेच दिए उठाकर, कल लैपटॉप बेच देंगे उठाकर, चाहे मोबाइल बेच देंगे चुकाने के लिए। और फ्रॉड एप्लीकेशन का भी रिपेमेंट करने के लिए कितना लोग मोबाइल बेच देते हैं, कितना लोग ज्वेलरी बेच देते हैं, एक तो जमीन बेच दिए थे फ्रॉड एप्लीकेशन का रिपेमेंट करने के लिए, आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा। तो देखिए जो लीगल एक्शन की ये लोग बात करते हैं भाई, कोई लीगल एक्शन लेने वाले नहीं है। अब Earrings यहाँ पर भी किया और उसके बाद बताइए मतलब कि घर पर क्या होगा, यदि नहीं मिलेगा तो समझिए घर पर क्या होगा, चाहे अंदर से कैसा लग रहा होगा कि मतलब कि हमने Loan लिया था उसके वजह से मतलब कि हमारा मम्मी का जो भी Earrings था बिक गया। कितना लोग मतलब कि क्या करते हैं, कमाते हैं तो खरीदते हैं भाई, बिकने नहीं देते हैं, चाहे कुछ भी कर कर दाव पे लगा देते हैं। तो कहने का मतलब यही है कि यदि हमारा कोई भी वीडियो पूरा कंप्लीट आप लोग देखते हैं तो ये नौबत जो आ रही है ये नौबत नहीं आएगी। तो आप लोग आधा अधूरा वीडियो देखते हैं, सोचते हैं कि भाई शॉर्ट वाला जमाना चल रहा है, रील चल रहा है, इंस्टाग्राम पर काफ़ी लोग टाइम बिता रहे हैं, कितना लोग इंस्टाग्राम पर से भी फ्रॉड एप्लीकेशन में फंस रहे हैं। तो इंस्टाग्राम पर आप लोग टाइम बिता रहे हैं, छोटा छोटा वीडियो देखने का आदत हो गया है। आदत इसलिए हुआ है ताकि ये जो जब ये इंस्टाग्राम पर रील का जो ऑप्शन आया है ना, तब से मतलब कि लोगों का छोटा छोटा देखने का वीडियो मतलब कि वो आदत हो गया है भाई कि अब पंद्रह सेकंड का वीडियो चाहे मतलब कि साठ सेकंड का वीडियो अपना देखे काम निपटा, साठों सेकंड का नहीं, पंद्रह सेकंड बस, पंद्रह सेकंड का वीडियो देखे काम निपटा ले। तो शॉर्ट का भी यहाँ पर आ गया यूट्यूब शॉर्ट, तो उस पर भी मतलब कि छोटा छोटा वीडियो देखे काम अपना निपटा ले भाई। बड़ा वीडियो पर कोई क्लिक ही नहीं करता है। अब देखता है कि पाँच मिनट का वीडियो है, दस मिनट का वीडियो है, पूरा कौन है, क्लिक भी कर लिए तो मतलब कि एक मिनट होगा बस डिस्कनेक्ट, वहां से मतलब कि खत्म कर देगा, क्रॉस कर देगा, उसके बाद दूसरे पे चला जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि पूरा यदि कंप्लीट वीडियो देखे रहते तो आपको पता चल जाता कि भाई लीगल एक्शन लेता है कि नहीं लेता। वो तो लीगल एक्शन के बात करता है, हमने तो पहले भी करके रखा है कि भाई लीगल एक्शन होता नहीं है, लेकिन जितना भी Nbfc एप्लीकेशन है लीगल एक्शन के बात करते हैं, नहीं पैसा दीजिएगा लीगल एक्शन ले लेंगे, जेल हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, लेकिन आखिरकार में कुछ ऐसा वैसा होता नहीं है, कुछ नहीं होता है भाई। होता है तो केवल सिविल डाउन होता है। तो अब इसका कितना मतलब कि Loan अमाउंट होगा, क्या अभी भी ड्यू चल रहा होगा, क्या नहीं चल रहा होगा भाई, तो अब यहाँ पर देखने की बात है। तो आप लोगों से यही गुजारिश करना चाहता हूँ, अभी तक वीडियो आप लोग देख रहे होंगे तो, चाहे नहीं भी देख रहे होंगे तो भाई वो भी ठीक है, कि आप लोग Nbfc एप्लीकेशन से Loan ले रहे हैं तो पहले सोच समझ कर आप लोग Loan लिया कीजिए, नहीं तो कितना लोग हमारे इंस्टाग्राम पर ये हैं कि एक बार फंस चुके हैं यही एनबीएफसी में, पूछ रहे हैं कि भाई नहीं देंगे तो क्या होगा। <clears throat> अब जान जा रहे हैं कि भाई क्या होगा। और कल वही मतलब कि मैसेज कर दे रहे हैं दस दिन के बाद कि भाई अभी कोई एनबीएफसी एप्लीकेशन है कि जो हमको Loan दे दे, इतना सिबिल स्कोर है बताइए। अब बताइए यहाँ पर वही पूछ रहे थे पहले कि मतलब कि नहीं चुकाएंगे तो क्या होगा, और अब पूछ रहे हैं कि भाई कोई एनबीएफसी एप्लीकेशन है कि जो हमको Loan दे दे, बस उसको हम रिपेमेंट कर देंगे भाई, कोई बढ़िया एप्लीकेशन। तो कोई बढ़िया एप्लीकेशन नहीं होता एनबीएफसी एप्लीकेशन, उससे Loan लीजिएगा पर डे का वो ड्यूज लगाएगा ही लगाएगा। यदि नहीं चुकाइएगा तो कॉल करेगा, कॉन्टेक्ट लिस्ट पर कॉल करेगा, रेफरेंस पर कॉल करेगा, आपको धमकी देगा, डराएगा, धमकाएगा, यही करने का वो लोग काम करेगा। समझ गए हैं मेरी बात है? तो मेन मुद्दा यही है, एनबीएफसी एप्लीकेशन से Loan लीजिएगा तो काफी ज्यादा तो प्रॉब्लम तो होगा ही होगा भाई। तो Loan लेना समझिए उतना बड़ी बात नहीं है, चुकाना सबसे बड़ी बात है, समझ गए। जो लोग Loan ले रहे हैं, चुका रहे हैं भाई टाइम पे टाइम, तो समझिए वो वो बहुत ये चीज है। नहीं तो क्या होता है कि मान लीजिए आपका जॉब चल रही है, बीच में आपका जॉब चली गई तो कहाँ से चुकेगा। एक साल के लिए Loan ले लिए, क्या पता क्या हो जाए भाई, चाहे कुछ मन कर दिया ये खरीदने के लिए तो कहाँ से खरीदाएगा, मन मारकर आपको रहना पड़ेगा उसी में। तो Loan लेना समझिए बहुत मतलब खतरनाक चीज है। जब जरूरत पड़े, जब लगे कि भाई इसके बिना काम नहीं है, नहीं होने वाला, तभी आप लोग Loan लिया कीजिए। नहीं तो कितना लोग मतलब ऐसे भी Loan लेकर रखे हैं यहाँ पर, समझ गए। कितना लोग बोलते हैं कि भाई हम हार गए हैं ट्रेडिंग में, तो उसके लिए इससे पैसा लगा लगा कर हम Loan पर लगा कर ट्रेडिंग कर रहे थे, स्टॉक मार्केट अपना चला रहे थे। तो अब ये लोग काम आप लोग कीजिएगा तो भाई ये कोई भी सपोर्ट करेगा ये काम का। अब खुद का पैसा रहता तो वहाँ पर बात की बात रहती है। अब ट्रेडिंग भी आप लोग कर रहे हैं यहाँ पर, मतलब कि Loan लेकर ट्रेडिंग आप लोग कर रहे हैं रिस्क पर, वो तो ऐसे ही रिस्क वाला काम है भाई। लॉस होगा कि प्रॉफिट होगा उसमें तो ऐसे ही मतलब कि टेंशन है तो ऐसे ही रहती है। सब लोग थोड़ा ना ट्रेडर बन जाते हैं, सब लोग थोड़े ना भाई जो आप लोग देखते हैं कि भाई पैसा लगाकर डबल हो, सबका थोड़ा ना हो जाता है भाई। तो Loan पर ले लेके मतलब ट्रेडिंग कर रहे हैं यहाँ पर, तो कहाँ से चुकाइएगा। आप सोच रहे हैं कि भाई Loan पर ले रहे हैं उसके बाद हम चुका देंगे, दो गुना तीन गुना हो जाएगा, तो ऐसे काम नहीं चलता है। खुद का पैसा है खुद लगाइए, और किसी से मांग कर पैसा यहाँ पर नहीं लगाना चाहिए, नहीं Loan पर पैसा यहाँ पर लगाना चाहिए। तो जो भी है भाई यहाँ पर इंस्टाग्राम पर ट्राई कर रहे हैं, देख रहे हैं लोग मतलब कि कॉल लगा कर देख रहे हैं, कितना लोग बोल रहे हैं कि भाई हम एनबीएफसी में फंस गए हैं, Mpockket में फंस गए हैं, रिंग एप्लीकेशन में फंस गए हैं।
उसी के बारे में वीडियो यहाँ पर होने वाला था। जो भी हमारा वीडियो देखिए तो पूरा कंप्लीट तक वीडियो को वॉच कीजिए और साथ ही साथ चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यदि आप लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो भी हम सबका हेल्प करते हैं, यही कॉल लगा लगा कर हेल्प करते हैं, जो भी जानकारी है लाइव प्रूफ देते हैं, ताकि आप लोग को भी पता चले कि हम इंस्टाग्राम पर सबका रिप्लाई करते हैं। किसी का भी ऐसा नहीं रहता है कि किसी का रिप्लाई नहीं करते हैं। लेकिन आप लोग इंस्टाग्राम को जरूर आप लोग फॉलो कीजिएगा तो ही आप लोग मैसेज कीजिएगा, ताकि लगेगा भाई हाँ आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं तो इधर से सपोर्ट करने में थोड़ा अच्छा लगेगा। ताली देखिए एक हाथ से नहीं बजती है, कहने का मतलब यही है कि ताली एक हाथ से नहीं बजती है। आप सोचिएगा कि एक हाथ से ताली बजाए तो ऐसा नहीं होगा। तो आप लोग भी हमको सपोर्ट कीजिए। सपोर्ट करने का ये थोड़ा ना बोल रहे हैं कि भाई हमको पैसा दीजिए, एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया, बात करने का पैसा दीजिए, ये नहीं बोल रहे हैं। बस यही बोल रहे हैं आप लोगों से कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इंस्टाग्राम को भी आप लोग फॉलो कर लीजिए, क्योंकि इंस्टाग्राम पर तो कोई फिजूल का वीडियो तो डलता नहीं है। वहाँ पर भी आप देखिएगा कि Nbfc रील के बारे में भी वीडियो वहाँ पर है। नहीं चुकाइएगा तो क्या होगा, फ्रॉड एप्लीकेशन में फंस गए हैं तो कैसे बाहर निकले, वही सब आपको वहाँ पर भी वीडियो मिलेगा। तो कोई मतलब कि उल्टा सीधा मतलब को वहाँ पर वीडियो यहाँ पर मिलने वाला नहीं है। तो कहने का मतलब यही है, उसको भी आप लोग फॉलो कर दीजिए और आप लोग जितना हो सके उतना हमको आप सपोर्ट करने का काम आप लोग कीजिए और हमको सपोर्ट बनाए रखिए, तो हंड्रेड परसेंट आपको भी हम सपोर्ट करेंगे। तो चैनल को, इंस्टाग्राम को जरूर आप लोग फॉलो कर कर ही मैसेज आप लोग कीजिएगा, समझ गए आप लोग? तो फॉलो कर लीजिएगा, जरूर आप लोग मैसेज कीजिएगा, ताकि लगेगा कि भाई हाँ आप इतना जनता है हमारे पास मतलब कि सपोर्ट कर रहे हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा भाई सपोर्ट करने में भी, समझिए कि अच्छा लगेगा यहाँ पर। तो सब इको बैलेंस मतलब कि सब मतलब कि मिलाकर यहाँ पर चलनी पड़ती है। तो जो हम आपसे गुजारिश कर रहे हैं, आप लोग हमारा पूर्ति कीजिए बस। अब हम भी आपका सपोर्ट यहाँ पर कर रहे हैं, लाइव यहाँ पर बात कर रहे हैं भाई, देख रहे हैं आधा घंटा का वीडियो होता है, चाहे एक आध घंटा का वीडियो होता है, चाहे पहले भी जाकर प्ले लिस्ट हमारा खोल कर देखिए ना, चैनल का प्ले लिस्ट, वहाँ पर Nbfc के बारे में देखिए, चाहे फ्रॉड के बारे में देखिए, तो आपको आधा आधा घंटा का वीडियो आपको नजर आ रहा होगा। अभी ना हम मतलब कि सर पेटीएम बॉक्स का ये देखिए, पेटीएम तो भाई पेटीएम जो बैंक है वो तो भाई वो तो बैन होने का कगार पे समझिए, तो बैन हो गया भाई, बॉक्स मतलब कि प्रॉब्लम है। अब तो भाई पेटीएम तो भाई ऐसे भी <laughs> लिख देते हैं आप, पेटीएम तो ऐसे भी मतलब कि बैन होने वाला है, पेटीएम नहीं पेटीएम बैंक। तो भाई पेटीएम बैंक बैन हो जाएगा तो पेटीएम का भी मतलब कि समझिए गिर ही जाएगा धीरे धीरे, वो भी मतलब कि नहीं चलेगा। हेलो भैया, मैंने रिंग एप्लीकेशन से सात हज़ार का लोन लिया था, नहीं रिपेमेंट कर पा रहा हूँ, क्या होगा क्या नहीं होगा भाई? ये कब मैसेज किया था भाई, बहुत पहले। हेलो मेरा लेटर आया है भाई, चलिए कॉल लगाते हैं। आप वीडियो को पूरा कंप्लीट आप लोग देखा कीजिए, जो भी हमारा वीडियो देख रहे हैं पूरा कंप्लीट देखिए और चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए और इंस्टाग्राम का भी जरूर आप लोग फॉलो कर दीजिए, तो वहीं आप लोग मैसेज कीजिए हमारे इंस्टाग्राम पर। तो यहाँ पर लाइव प्रूफ आपको जानकारी मिलेगी, बस आप लोग पूरा कंप्लीट वीडियो देखिए। एनबीएफसी का नहीं रिपेमेंट कीजिएगा तो सिबिल तो डाउन होगा ही होगा भाई।